हेलो दोस्तों, welcome to Woken Creation, welcome to IoT basic course. पिछले वीडियो में हम लोगों ने बात करी थी सेंसर्स के बारे में और आज के इस वीडियो में हम लोग कंटिन्यू करेंगे सेंसर्स और बेसिक मॉड्यूल्स, साथ ही साथ जानेंगे मॉड्यूल क्या होते हैं और उनका यूज हम लोग किस तरह से करते हैं। तो देर ना करते हुए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो पिछले वीडियो में हम लोगों ने बात करी थी सेंस अल्ट्रासोनिक सेंसर के बारे में और वहीं से कंटिन्यू करते हुए so the next sensor is sound sensor. Basically ये इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होता है, एक टाइप ऑफ मॉड्यूल होता है जो बेसिकली इसका यूज हम लोग साउंड को नोटिस करने के लिए करते हैं या साउंड की इंटेंसिटी को डिटेक्ट या मेज़र करने के लिए करते हैं। इसका यूज हम लोग बेसिक प्रोजेक्ट में जैसे कि क्लैप स्विच या म्यूजिक रिस्पॉन्सिव एलईडी और एडवांस के लिए हम लोग बोल सकते हैं कि ऑटोमेटिक वॉइस कंट्रोल कार या वॉइस कंट्रोल होम लाइट्स के लिए करते हैं। अगला प्रो सेंसर है हम लोगों का soil moisture sensor. तो बेसिकली ये एग्रीकल्चरल बेस्ड इक्विपमेंट्स में ज़्यादा यूज होता है। इस सेंसर का यूज हम लोग सॉइल के मॉइस्चर को डिटेक्ट करने और साथ ही साथ उसको मेज़र करने के लिए करते हैं। Soil moisture sensor widely use होता है स्मार्ट इरिगेशन सिस्टम जैसे प्रोजेक्ट्स में और साथ ही साथ हम लोगों को कहीं पे भी जहाँ पे किसी मॉइस्चर को डिटेक्ट करना है या मेज़र करना है वहाँ हम लोग soil moisture sensor का यूज करेंगे। So the next sensor is M Q two gas sensor. ये बेसिकली जैसा इसका नाम वैसा इसका काम, ये गैस और स्मोक के डिटेक्शन के लिए यूज होता है। अब उनको कहीं पे भी प्रोजेक्ट जिसमें हम लोगों को गैस ऐसा कुछ एप्लीकेशन करना है जहाँ पे हम लोगों को किसी गैस या स्मोक को डिटेक्ट करना है, इवन then किसी कंबस्टिबल गैसेस या अल्कोहल या पेट्रोल जैसी किसी भी चीज़ का डिटेक्शन के लिए हम लोग इसका यूज करते हैं। इसका बेसिक प्रोजेक्ट बन सकता है alcohol detection system, alcoholic alert system और बड़े लेवल के प्रोजेक्ट की अगर हम लोग बात हार्मफुल गैस अलार्म जैसे कोई प्रोजेक्ट में भी हम लोग इसका यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों अगला सेंसर है rain sensor. बेसिकली इसका यूज हम लोग रेन या मॉइस्चर को डिटेक्ट करने के लिए करते हैं। ये बेसिकली सेग्रीगेशन में भी काम आता है, जहाँ पे हम लोगों को सेग्रीगेट करना होता है गीले और सूखे में। सो बेसिकली ये वर्क कैसे करता है, ये वर्क करता है प्रिंसिपल ऑफ वेरिएबल रेजिस्टेंस में। इसमें एक स्क्वायर प्लेट होता है आगे जिसमें एक इलेक्ट्रॉनिक पाथ बना होता है करंट के लिए। एक अंदर लगा हुआ कंपैरेटर सर्किट लगातार इसके रेजिस्टेंस को मेजर करता रहता है। जब ये सूखा होगा तो इसमें रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा और जैसे जैसे बारिश होती जाएगी, पानी होता जाएगा, ये गीला होता जाएगा, इसका जो पाथ होगा वो शॉर्ट सर्किट होने लगेगा, जिसकी वजह से इसका जो रेजिस्टेंस है वो कम होने लगेगा। इसके थ्रू ये डायरेक्टली मॉइस्चर के कंटेंट को डिटेक्ट कर लेता है और उसको लाइव आर्डिनो पे मॉनिटर करके भेजता रहता है। So this is all about its working. Mainly इसका यूज हम लोग ऐसे प्रोजेक्ट्स जिसमें हम लोगों को गीले और सूखे में डिफरेंस करना है उसमें करते हैं। So the next sensor is accelerometer sensor. इसका मेनली यूज हम लोग एक्सेलरेशन या टिल्ट को डिटेक्ट करने के लिए करते हैं। इसमें लगी A D X L three three five I C हर एक्सिस यानी कि एक्स, वाई और जेड एक्सिस तीनों डायमेंशंस में इसके एक्सेलरेशन को डिटेक्ट करती है और कंपेयर करके फाइनल वैल्यू देती है, जिसके थ्रू हमको पता चलता है कि आपकी डिवाइस इस वक्त कितने एंगल टिल्ट पे है। So the next sensor is temperature and humidity sensor. तो दोस्तों जैसा इसका नाम वैसा इसका काम। मेनली ये टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी को लाइव मॉनिटर करता है और साथ ही साथ इसका यूज हम लोग ऐसे एप्लीकेशंस जैसे कि टेम्परेचर बेस्ड फैन कंट्रोल या कोई भी एप्लीकेशन जिसमें हम लोगों को टेम्परेचर पर कुछ कैलकुलेशन करना है वहाँ पे इसका यूज हम लोग करेंगे। इसके अंदर जो ब्लू कलर की मैस है इसके अंदर एक कैपेसिटिव ह्यूमिडिटी सेंसर और एक थर्मिस्टर लगा होता है जो मेनली लाइव टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी को मेज़र करता रहता है और उसके थ्रू जो भी उसका डेटा होता है वो कलेक्ट करके इसकी डिजिटल सिग्नल पिन के थ्रू आर्डिनो को ये लाइव मॉनिटर करके भेजता रहता है। So the next sensor is touch sensor. तो टच सेंसर क्या होता है? बेसिकली ये एक तरीके का स्विच होता है और ये आपके फ़ोन के कैपेसिटिव टच की तरह ही वर्क करता है। मेनली इसमें एक सर्किट लगा होता है और ये जो आपको सर्कल जैसा दिख रहा है ये एक इलेक्ट्रॉनिक पाथ होता है। जब आप इसमें अपने फिंगर को रखते हो तो इसमें आने वाले कैपेसिटेंस के डिफरेंस, कैपेसिटेंस यानी सी नॉट में होने वाले डिफरेंस से ये ये डिटेक्ट करता है कि टच हो रहा है या नहीं हो रहा है और उसके थ्रू एक सिग्नल को प्रोड्यूस करता है जो कि आर्डिनो डिटेक्ट कर लेता है और जान लेता है कि यहाँ पे टच हो रहा है। इसका बेसिकली यूज हम लोग इलेक्ट्रॉनिक लैच जैसे प्रोजेक्ट में करते हैं। So this is all about sensors. अब हम लोग जानते हैं कुछ मॉड्यूल्स के बारे में। So what is module? Module क्या होता है? मॉड्यूल वो इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स या सर्किट्स होते हैं जो हम लोगों ने अभी तक आर्डिनो को सेंस करके डेटा लिया, अब वो आउटपुट करके किसी न किसी तरीके के हम लोगों को इंडिकेट कराएगा। तो उसके लिए हम लोग वो इलेक्ट्रॉनिक सर्किट जो आर्डिनो के रिस्पॉन्स को हम लोगों को दिखाएं फिजिकल एनवायरनमेंट में, उसको हम लोग बोलते हैं मॉड्यूल्स। सो एज नॉर्मल हम लोग कह सकते हैं कि ये एक तरीके के इंडिकेटर्स होते हैं जिसके थ्रू आर्डिनो इंडिकेशन देता है हम लोगों को that he is reading the data and जिसके थ्रू वो हम लोगों को रिस्पॉन्स बताता है।
सो, सबसे पहला आता है हमारा relay module. Basically relay module एक तरीके का हार्डवेयर होता है जिसमें एक इलेक्ट्रोमैकेनिकल रिले और एक बेसिक सर्किट लगा होता है। जब इसमें कोई भी सिग्नल डिटेक्ट होता है तो इसमें लगा हुआ इलेक्ट्रोमैकेनिकल रिले ऑन और ऑफ उसमें पड़ने वाले सिग्नल के हिसाब से होता है। इसके थ्रू हम लोग एसी लाइट को भी कंट्रोल कर सकते हैं, लाइक अल्टरनेटिंग करंट की डिवाइसेस को हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं। इसका यूज हम लोग होम ऑटोमेशन सिस्टम जैसे प्रोजेक्ट्स को बनाने के लिए करते हैं। Now the next module is display module. ये मॉड्यूल जैसा इसका नाम वैसा ही इसका काम है। ये हमारे आर्डिनो प्रोजेक्ट को डिस्प्ले प्रोवाइड करता है, एक स्क्रीन प्रोवाइड करता है। इसको नॉर्मली हम लोग dot LCD screen display module या dot matrix LCD module भी कहते हैं। इसका काम कुछ कुछ वैसा ही होता है जो आपके कंप्यूटर में मॉनिटर का या आपके मोबाइल में स्क्रीन का काम होता है। Now the next is buzzer module. Buzzer module एक तरीके का बजर ही होता है, बस डिफरेंस इतना है कि इसमें ये एक तरीके का जो आप एनालॉग बजर लेते हैं उसमें जैसे हम लोग सिग्नल देते हैं वो ऑन हो जाता है, इसमें जैसे हम लोग वोल्टेज देते हैं। बजर मॉड्यूल एक थोड़ा एडवांस वर्जन होता है उसी एनालॉग बजर का। इसमें हम लोग एक कंपैरेटर सर्किट लगा देते हैं और ये तभी बजता है जब इसमें हम लोग सिग्नल देते हैं। अगर हम लोग इसमें सिग्नल नहीं देंगे तो इसमें वोल्टेज देने के बाद भी ये ऑन नहीं होगा। So this is all about buzzer module. इसका यूज मेनली हम लोग बजर इंडिकेशन के लिए करते हैं, अलर्ट सिस्टम में करते हैं। Now next is R G B L E D module. तो दोस्तों बेसिकली ये एक फोर टर्मिनल मॉड्यूल होता है जिसमें एक R G B L E D लगी होती है और आर्डिनो से मिलने वाले वेरियस सिग्नल्स के बेसिस पर ये वेरियस कलर पैटर्न्स में एलईडी के कलर को चेंज करता रहता है। तो इसका यूज मेनली हम लोग ऐसे प्रोजेक्ट्स को थोड़ा इंटरेक्टिव बनाने के लिए या इंटरेक्टिव इंडिकेशन के लिए करते हैं। जैसे कि हम लोगों को कोई ऐसा प्रोजेक्ट बनाना है जिसमें लाइट पहले रेड रहे और डिटेक्शन के बाद वो लाइट ब्लू हो जाए, या पहले वो ग्रीन रहे और डिटेक्शन या किसी एक इंसिडेंट के बाद उसका कलर ग्रीन हो जाए, फिर किसी और इंसिडेंट के बाद किसी और डेटा सिग्नल के बाद वो येलो हो जाए। वेरियस कलर पैटर्न्स हम लोग एक ही एलईडी के थ्रू प्रोवाइड कर सकते हैं through this module. So friends, this is all about sensors and module. And basic level के हिसाब से इतने सेंसर्स और मॉड्यूल्स का नॉलेज होना ज़रूरी था। एंड फ्रॉम नेक्स्ट वीडियो अब हम लोग बात करेंगे आर्डिनो प्रोग्रामिंग के बारे में। हम लोग जानेंगे आर्डिनो प्रोग्रामिंग कैसे करते हैं। साथ ही साथ आने वाले वीडियोस में अब हम लोग प्रोग्रामिंग का नॉलेज लेंगे और फिर उसके बाद हम लोग शुरू करेंगे, अपने हाथ आजमाएंगे आर्डिनो पे और शुरू करेंगे प्रोजेक्ट्स बनाना, some basic projects, then intermediate and then advance level projects. So all the best guys, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। अगले वीडियो में हम लोग आईडी को इंस्टॉल करेंगे और उसके बाद हम लोग प्रोग्रामिंग स्टार्ट करेंगे।
So stay tune to Woken Creation, stay tune to IoT basic course. अगर आपने अभी तक कोर्स में इनरोल नहीं किया है अभी भी, तो अभी जा कर के इनरोल कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों इनरोलमेंट स्लॉट्स बहुत कम बचे हैं और मे भी शायद इनरोलमेंट्स बंद हो जाएं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी जा कर के चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए and don't forget to press the bell icon.